Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ में amazing kitchen tips and tricks share करने वाली हूँ, जो आपकी किचन के डेली लाइफ में आपको बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, उससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, क्या आप भी अपने किचन के कामों को जल्दी जल्दी करना चाहते हैं और क्या आप भी चाहते हैं कि आपने जो भी चीज़ रखी है वो आपको बिल्कुल सही समय पर और जल्दी मिले? कि हम चाहे अपने काम में कितने ही एक्सपर्ट ही क्यों ना हो, कभी-कभी सिंपल सी चीज़ों में हम उलझ के रह जाते हैं और हम फिर सोचते हैं कि इससे हम अब बाहर कैसे निकले। कभी तो हम चाबी रख के बैग में ऐसे भूल जाते हैं कि हमने कहाँ पे चाबी रखी, कितने सारे सामान के बीच हमें उस चाबी को ढूंढना पड़ता है, कितना ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। या फिर कभी-कभी हमारे पास कुछ ऐसे वेस्ट ग्लास हो जाते हैं जो कि हम सोचते हैं कि हम इसे फेंक देंगे क्योंकि अब ये कुछ काम के नहीं रहे, लेकिन ये बहुत ही काम के होते हैं। कैसे, वो आगे इस वीडियो में देखेंगे। या फिर हमारे पास जो अम्ब्रेला होता है उसे हम ऐसे ही बैग में रख देते हैं जिसके कारण उसके तार आपस में लग के टूट जाते हैं। तो आज मैं आपके साथ में ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ जिससे कि आप इसका इस्तेमाल करके इन सिचुएशन से बहुत ही जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी ट्रिक्स की तरफ। सबसे पहली जो मेरी ट्रिक है वो है चाबियों को लेके। कभी कभार क्या होता है कि हम घर में ताला मार के जाते हैं और जो चाबी होती है वो जल्दीबाजी में हम पर्स में ऐसे ही रख देते हैं। अगर उस चाबी में कीचेन हो तब तो ठीक है, अगर कीचेन नहीं हो तो बहुत ही जल्दी चाबी गुम हो जाती है, हमारे पर्स में इतनी चीज़ों के बीच में चली जाती है कि उसे ढूंढना फिर मुश्किल हो जाता है। और यदि सिंगल चाबी हो बिना कीचेन के तब तो हम उसे ढूंढते ही रह जाते हैं। तो ऐसे में मैं आपको एक बहुत ही सिंपल सी ट्रिक बताऊंगी जिससे कि आपकी चाबी बिल्कुल सेकंड्स में ही मिल जाएगी, आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप ले लीजिए एक सेफ्टी पिन और सेफ्टी पिन को इस चाबी में आप लगा लीजिए। तो बस मैंने यहाँ पे एक सेफ्टी पिन ले ली है। सेफ्टी पिन को इस तरीके से चाबी पे आप लगा लीजिए और फिर देखिए आगे हम क्या करने वाले हैं। तो पर्स के अंदर इस तरीके से जो कपड़ा होता है उसमें बस आप इस पिन को लगा लीजिए और फिर आप जब भी इसमें इसमें कितना भी सामान आप भरेंगे तो आपको फिर भी चाबी आपकी बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। तो ये तो हो गया एक तरीका। दूसरा तरीका ये है कि हमारे पर्स के अंदर इस तरीके से चैन तो होती है, हर पर्स में होती है, तो बस चैन को आप चैन पे लगा लीजिए पिन को और फिर बस आपका अभी काम हो गया है। तो अभी आपको जो चाबी है बिल्कुल आपकी जगह पे मिलेगी, बिल्कुल आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से यदि आप चाबी अपनी रखते हैं तो आगे आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, चाबी आपको ढूंढने की नौबत नहीं आएगी। तो कभी-कभार क्या होता है कि हम इस तरीके से यदि चाबी नहीं रखते हैं, ऐसे ही पर्स में यदि डाल देते हैं तो जल्दबाजी में कुछ मार्केट वगैरह में हम सामान निकालते हैं तब क्या होता है कि हमारे इसके साथ साथ हमारी कभी-कभार चाबी भी नीचे गिर जाती है और हमें पता ही नहीं लगता। तो यदि इस तरीके से आप रखते हैं तो चाबी आपकी बिल्कुल सेफ रहेगी। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए मैं लाती रहती हूँ। तो अगली जो मेरी ट्रिक है वो है वेस्ट ग्लास को लेके, यानी कि ऐसा हमें लगता है ग्लास को देख के कि अब इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, बहुत पुराने हो गए हैं, क्योंकि इन दोनों के ही सिंगल सिंगल से पीस बचे हैं और दिखने में इतने अच्छे भी नहीं लग रहे हैं, काफ़ी पुराने लग रहे हैं। तो ऐसे में हम सोचते हैं कि इन्हें अब हटाना ही ठीक है। तो आप भी अपने पुराने ग्लास को फेंकने से पहले एक बार इसे ज़रूर देखिए इस ट्रिक को। तो मैं आपको बताती हूँ कि ये जो ग्लास है पुराने आपके किचन में काम आ सकते हैं, आपके बाथरूम में काम आ सकते हैं। तो यहाँ पे आप ले लीजिए कोई भी सॉक्स जो इस्तेमाल में नहीं आते होंगे, वैसे सॉक्स आप ले लीजिए, सिंगल सॉक्स है तो भी चलेगा। कभी कभार क्या होता है कि हमारी जो सॉक्स की दूसरी वाली जोड़ी है वो गुम हो जाती है तो एक सॉक्स बच जाता है। तो इस तरीके के सॉक्स जो बचते हैं ना वो आप ले लें, या फिर जो सॉक्स आपके काम में नहीं आते होंगे वैसे सॉक्स आप ले लें। ये देखिए इस तरीके से सॉक्स को ले, सॉक्स के अंदर ग्लास को डाल दे और सॉक्स यदि लंबा है तो उसे मोड़ ले। तो अब देखिए ग्लास कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। आप दूसरे दूसरे जो कलरफुल सॉक्स होते हैं वैसे भी ले सकते हैं। तो आप इसमें चाहे कुछ भी रख दें, आप इसमें ब्रश वगैरह रख सकते हैं, आप इसमें चाहे कोम वगैरह रख सकते हैं, कंघी जो होती है ना वो आप रख सकते हैं, किचन के चम्मच वगैरह आप इसमें रख सकते हैं। तो इसमें आप जो चीज़ चाहे आप वो चीज़ रख सकते हैं, है ना दोस्तों, बहुत ही कमाल की ट्रिक। और यदि आपको लगता है आठ दस दिन के बाद कि सॉक्स जो है वो मैला हो गया है, गंदा लगने लगा है, तब आप क्या करेगी, सॉक्स को निकाल लें, वॉश करके अच्छे से उसको दोबारा से इसी तरीके से लगा लें। तो ऐसे में यदि आप ऑर्गेनाइज रखते हैं ना चीज़ों को, तो ये आपके किचन की शोभा बढ़ा देते हैं। तो ऐसे ही छोटी छोटी ट्रिक्स हमारे बहुत काम आते हैं। बारिश के मौसम में अम्ब्रेला का इस्तेमाल हर कोई करता है और ऐसे मौसम में हम यदि बाहर जाते हैं, कहीं पे भी दुकान वगैरह पे भी जाते हैं थोड़ी देर के लिए भी, तो हम अपने पास छाता ज़रूर रखते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि बारिश का कुछ कहा नहीं जा सकता, बारिश तो कभी भी आ जाती है। जब छाता हम नया नया मार्केट से लेकर आते हैं तो तब तो क्या होता है कि छाते के साथ हमें छाते का कवर भी मिलता है, और जब कवर होता है तो हमें रखने में कोई परेशानी नहीं होती है। पर्स में कवर में डाल के छाते को हम पर्स में रख देते हैं। और जब हमारा छाते का कवर गुम हो जाता है तब हम क्या करते हैं कि छाते का जो इस तरीके का बेल्ट होता है ना, उसको इस्तेमाल करते हैं छाते को ऑर्गेनाइज्ड रखने के लिए। तो ऐसे तो हम बेल्ट को बंद करने के बाद इसको बैग में आसानी से रख पाते हैं। तो छाते में बेल्ट है तब तक भी ठीक है। कभी कभार क्या होता है कि हमारा छाता और पुराना हो जाता है तो उसका बेल्ट भी टूट जाता है और फिर तो छाते को ऑर्गेनाइज्ड रखना बहुत मुश्किल होता है। और बिना कवर बिना बेल्ट के यदि हम पर्स में ऐसे ही रख देते हैं तब क्या होता है कि इसकी तारें जो है आपस में ये सामान में जो बैग में सामान होता है उसको लग लग के टूट जाती है और फिर छाता हमारा डैमेज हो जाता है। तो अगर हमारे पास ऐसा छाता है जिसका ना कवर है ना बेल्ट है और छाता बिल्कुल अच्छा है, तो हमें ऐसे में क्या करना चाहिए कि हमारा छाता बिल्कुल ऑर्गेनाइज्ड रहे, बिल्कुल आपस में उलझे नहीं। तो ऐसे में हम यहाँ पे इस्तेमाल करने वाले हैं सॉक्स का। तो यहाँ पर भी आपको ऐसा सॉक्स लेना है जो हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते हो, काम का ना हो, या कभी-कभार क्या होता है कि हमारा सिंगल सा सॉक्स बच जाता है, उस सॉक्स को भी आप रख सकते हैं। तो आप कहेंगे कि हम सॉक्स का यहाँ पे कैसे इस्तेमाल करेंगे, तो चलिए दिखा देती हूँ आपको कि कैसे आपको इसका इस्तेमाल करना है। तो मेरे पास अब एक सॉक्स बचा है जिसका एक पैर गुम हो गया है, तो बस मैं तो अपने सॉक्स को इस तरीके से इस्तेमाल कर रही हूँ।
ये देखिए, इस तरीके से अम्ब्रेला को अंदर डाल दिया है सॉक्स के। तो ये देखिए, हो गया ना हमारा अम्ब्रेला बिल्कुल मैनेज। अब आप चाहे इसे बैग में रखिए, पर्स में रखिए, चाहे कहीं पे अटका के रखिए, आप चाहे इसे कैसे भी कहीं भी रखिए, ये बिल्कुल अरेंज्ड रहेगा। तो है ना दोस्तों, बहुत ही कमाल के ट्रिक्स। आप भी इन ट्रिक्स को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।